कुछ था मेरे दिमाग में कुछ करने का चैनल से रिलेटेड सोच रही थी बट वो नहीं हो पाया मैंने ट्राइ किया बट उससे नहीं हो रहा है इससे रिलेटेड ना एससरीज मेरे पास अभी नहीं है जब वो अवेलेबल हो जाएगी तभी वो चीज अच्छे से हो पाएगी आई थिंक क्योंकि अभी मैंने कोशिश की ना तो मुझसे बिल्कुल ही ह पाया है और उसके चक्कर में मैंने काफी सारा रूम अपना मैशी कर लिया है काफी सावान पहला लिया है यह देखिए यह सब चीज है मेरी जूल्री बिखरी हुई है क्योंकि कुछ सारी के साथ पहन कर कुछ मैं बनाने की कोशिश कर रहेती शूट करने की बढ़ हो नहीं इसलिए फिर मैंने उस आइडिया को अभी ड्रॉप कर दिया है आगे जब मैं सारी चीज़े अवेलिबल कर लूगी अपने पास तब ही वह वह चीज़े कर पाऊंगी सो फिलहाल मैं यह सब भी चेंज करने वाली हूं रइगुलर क्लॉट में आने वाली हूं और किचिन में करूंगी एक्चुली प्रॉब्लम यह है कि वान्या चोटी है और उसका ना शाम को सोने का टाइम हो जाता है और सोने के लिए वो मुझे कम से कम आधा घंटे से भी ज्यादा टाइम के लिए ना पकड़ के रख लेती है तो तो ना वो टाइम फिर उसको चाहिए रहेगा त थोड़ा सा ज्यादा हो रहा होगा 5-10 मिनिट बाहर तो इतना ज्यादा अंधेरा हो गया है बहुत थंडी थंडी हवाइल चल रहे है इतनी सर्दी हो जाएगी मुझे पता नी था बहुत सर्दी हो गई है चलिए मैं दिखाती हूँ फ्रेंड्स मैंने चेंज कर लिया है क्य कैसे हो अपच्छे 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 ह एक और करो अखाँ अब ममा करने वाली है हाँ क्या ना चलो हम चलते हैं हाँ हाँ बाई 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 मिलते हैं मिलते हैं अपी अपी यह देखिए बाहर का नजारा है कितना सारा अन्वी थेरा हो गया है बहुत रड़ी हो गई है और यह भी चली आई है मेरे साथ वान्या तो मैं फड़ा फट पेड़ों में पानी देदेती हूं उसके बाद मिलती हूं आप सबसे किचिन में किचिन में आ गई हूं सबसे पहले हम आलू रख देते हैं बॉइल होने के लिए बागी प्रॉसेस बाद में करेंगे तो चलिए फिर तो यहां आलूं को मैं ओबलने के लिए रख रही हूं अच्छे से धोकर उनको बॉइल करने रख देती हूं तब तक मैं चटनी की तयार प्राब्लम हो जाता है खाने के बाद पेट दर्द करता है मेरा सो इसलिए मैं भून कर ही डालती हूं अच्छी लगती है चटनी भी और मुझे मुझे प्राब्लम भी नहीं होता है तो बस यहां पर थोड़े देर बाद अभी मैं टमाटरों को रखे देती हूं भूनने के लि मैं मिक्सर में पीस कर यहां पर तो बस चटनी मेरी बनकर एकदम तयार हो गई है अब करती हूं आगे की तयारी यह सब चीज़े कट कर लेती हूं तब तक आलू भी मेरे बॉयल हो जाएंगे तो उनको भी मैं छिलका वगरा निकाल के मैश कर दूंगी और यहां बीच बीच कि फिर अभी वान्या का सोने का टाइम हो जाएगा तो बस यहीं सब चीज़ें कर रही हूं मैंने आटा निकाल लिया है यहां पर तो उसमें बस वहीं सब चीज़ें डालना है नमक और अजवाइन और मॉस्चर के लिए हम थोड़ा सा ओयल डाल देते हैं क्योंकि ताकि हमा रहां आटा निकाल देती अब यह नहीं निकलेगा और यह नहीं नहीं निकलना चाहिए अभी आठा नहीं मिलेगा हम जब लगा लेंगी उसके बाद देंगे तो अभी जाओ हमको अटा लगाने दो ठीक है बई बाई बाई बस आलू भी मेरे बॉयल हो गए उन्हें निकाल लेती हूँ मैं और फटा-फट से छिलका वगएरा निकाल गए बाकी की तयारी कर लेती हूँ आटा भी लगा दिया है मैंने और बस आलू भी निकल गए हैं अब इसमें पाकी सारे जो मसाले कट किये थे ना धनिया मिर्ची व पैसे थोड़ा सा कम करती हूँ कि फिर पराठे कम और समोसे ज़्यादा लगने लगते हैं तो बो मैं समोसे में ट्राइ करती हूँ वह चीजज है अभी तो मैं ऐसे ही इसे मसाला मिक्स कर गए और यह देखे सारी तयारी लगा लिए बस बनाना शुरू करती हूँ और मामी बापा के लिए यहां खाना लगा दिया है बस उनको दे देती हूं ताकि वो लोग खा लें और फिर आगे देखती हूं बच्चों के साथ में इतनी सारी प्रॉब्लम्स आती है ना थोड़ा रूम में चलती हूं फिर बताती है अब भी ना मैं अपना खाना लेकर आ गई हूं बच्चों के साथ बहुत प्रॉब्लम्स आता है बहुत जादा कभी कभी तो मुझे लगता है अपना आइडिया ड्रॉप कर देती हूं मैं ब्लॉगिंग का बहुत प्रॉब्लम्स क्रियेट हो जाती है थोड़ी बहुत उसने ना काफी मतलब बीच में सूसू पॉट्टी बेदानी क्या हो जाता है तो वो बंध करके आप जो कर रहे हो पहले वो फिनिश करो बच्चों का देखो तो बहुत जाता चोटे बच्चों को साथ strangling हो जाता है और अभी देखो मैं रूम में आये हूं मेरे पीछे ही आती जा रहे है इतनी शेयतानी क्यों करती हो कि और स् अब तीक हो गया है तीक हो गया है अब आप मेरे साथ बैठो आलू का पाँठा खाओ ठीक है चलो फिर खाते हैं मैं तो यहां बस जल्दी जल्दी अपना खाना फिनिश कर लेती हूं अर्थिंक वान्या भी सोने वाली है उसका सोने का टाइम हो गया है उसके बाद मैं उसके पापा जी के लिए बनाऊंगी और किचिन वगरा क्लीन करूंगी मिलते हूं आगे आपसे तो सो गई है जैसा आपने देखा आप मैं जा रही हूं पराठे वराने अपने बतिदेव के लिए तो चलिए किचिन में चलते हैं आगी हूं अभी मैं किचिन में और बनाती हूं अपने पतिदेव के लिए बराठे फटफट से मैं उनके लिए और बना के उन्हें खिला देती हूं क्योंकि 9 बजे का टाइम हो गया है थोड़ा से जादा ही हो गया है फटफट वो भी खाए उसके बाद मैं सारा क्लीन करूं के चिन वगएरा सारा कुछ और उसके बाद मैं अपना भी जो है वो देखूं और फिर आराम करूं सारा दिन बहुत जादा महनत वाला हो जाता है बच्चों के साथ एक सेकिन भी आराम करने को नहीं मिलता है तो बस अभी तो मुझे पराठे बनाने में नींद भी आ रही है तो मैं फटा-फट से बना दे और उनके लिए परोसके उनको दे देती हूं फिर मैं भी रेस्ट करूंगी आराम से मेरे पती देव का पराठा बन गया है तो उनको दे आते हैं हम किचिन वगेरा सब क्लीन हो गई है अब मैं अपने लिए गरम गरम दूद लेने वाली हूं एक लास तो यहां पर मैंने गरम दूद और थोड़ा सा एड़ करूंगी केसर उसमें साथ में क्योंकि केसर भी बॉड़ी के लिए गरम होता है और मैं इसलिए यह सब चीज़े यूज करती हूं क्योंकि वानिया भी फीडिंग करती है तो अगर बुझे सर्दी नहीं लगेगी ना तो उसे भी सर्दी नहीं लगेगी और उसके शेरी में भी मतलब गरमा हट रहेगी बॉड़ी में उसके तो इसलिए यह सब चीज़े कर लेती हूं ताकि उसे कोई प्राब्लम ना हो विंटर्स में तो बस फाइनली मैं जा रही हूं में दूद अपना लेकर आजना बहुत जादा सर्दी है बह और बहुत जादा टायर हो जाता है पूरा दिंबर शाम तक रात को यह रखता है फड़ा फट बैट पे जाओ सो बस में अपना ब्लॉग भी यहीं एंड कर देती हूं फ्रेंड्स वरना वह बहुत लंदी हो जाएगा ना इसलिए सो बस अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए जो लोग नए है मेरे चैनल को जरूर जरूर सबस्क्राइब कीजिए मिलेंगी नेक्स्ट व्लॉग मैं अदब तक के लिए बाई बाई